हेलो दोस्तों, तो आज हम आपके साथ एक नया टॉपिक का शुभारंभ करेंगे, जिसका जिस टॉपिक का नाम है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। इलेक्ट्रिक फ्लक्स हम एक सर्कुलर डिस्क पे निकालेंगे, सर्कुलर डिस्क पे from point charge, from point charge से, ठीक है, point charge निकालेंगे। ये हो गया आपका सर्कुलर डिस्क। ये एल लेंथ की दूरी पे एक point charge ले लिए, कोई भी पॉजिटिव क्यू चार्ज ले लिए हैं, इससे इलेक्ट्रिक फ्लक्स जनरेट होगा, ठीक है, सभी दिशा में। ये स्फेरिकली जनरेट होता है, तो इस सॉलिड एंगल बनाएगा इस डिस्क के साथ, ठीक है। तो ये देखिए टू डायमेंशनली है, टू डायमेंशन है, तो इसमें हमें एरिया की ज़रूरत है। एरिया के लिए टू डी निकालने के लिए हमें एक स्ट्रिप लेना पड़ेगा, टू डायमेंशनली स्ट्रिप भी लेना पड़ेगा। अगर एक्स दूरी पे हम एक स्ट्रिप काटते हैं जिसकी विड्थ है डी एक्स, ठीक है, डी एक्स इसकी विड्थ है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, two pi x d x, ठीक है। ये हो गया डी एस। डी एस क्या है, सरफेस एरिया, सरफेस एरिया। ये आर लेंथ की, आर रेडियस का क्या था, डिस्क था, ठीक है। तो इसके बीच का जो दूरी है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉइंट से इस डिस्क के ऊपर ई लगेगा, डी ई, ठीक है। और ये इधर हो गया सरफेस एरिया डी एस, तो इन बीच, इसके बीच का एंगल थीटा है, इधर भी थीटा है, तो ये अगर डी ई है, ये डी एस है, तो ये क्या होगा, D S, D E on D S cos theta, ठीक है, ये हो गया। अब इधर ये एल है, ये एक्स है, तो इसका भी क्या होगा, रूट के अंदर L square plus x square, तो ठीक है। तो हम आगे देखेंगे, आगे क्या देखेंगे, हम फ्लक्स निकालना है। फ्लक्स बराबर क्या होता है, electric field into D S cos theta. Cos theta हम इसलिए निकल, इसलिए लिखे हैं कि हम आपको एक कॉन्सेप्ट बना देना है। कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड किसी भी सरफेस एरिया से पास करेगा तो उसका फ्लक्स कहलाएगा। फ्लक्स क्या होता है, अगर मान लीजिए कोई वो दूसरे एंगल पे पास होता है तो इसके लिए कॉस थीटा का यूज होगा। कॉस थीटा का यूज कर लिए हैं, ठीक है। तो आगे हम बढ़ते हैं। ई का वैल्यू क्या होगा, K Q upon R square. K की वैल्यू हम जानते ही हैं, K is equal to one upon four pi epsilon naught होता है, और आर स्क्वायर, आर यानी डिस्क, डिस्क किस पॉइंट पे हम स्ट्रिप को मेजर किए हैं, तो ये डिस्क एक्स दूरी पे है, तो इस पॉइंट से point charge के बीच की दूरी क्या है, under root L square plus x square, इसका ये आर मानेंगे इसे, तो ये अगर इसे आर मान के इसका स्क्वायर करेंगे तो ये क्या होगा, L square plus x square हो जाएगा into D S. D S surface area है two pi x d x, x d x, ठीक है। और ये कॉस थीटा, कॉस थीटा क्या है, अगर ये थीटा होगा तो cos theta L by under root L square plus x square. अब हम जानते हैं इसका पावर वन है, इसका पावर वन बाई टू है, तो one plus one by two three by two हो जाए, ठीक है। तो K Q into two pi x d x upon L square plus x square to the power three by two, ठीक है। के की वैल्यू है one upon four pi epsilon naught, इधर टू पाई है, नीचे फोर पाई है, तो कट के टू एप्सिलॉन not बन जाएगा, तो Q upon two epsilon naught, sorry दोस्तों यहाँ पर एल भी था, ठीक है, क्यू एल हो जाएगा into x d x upon L square, sorry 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 L square plus x square, ये बचेगा, ये थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, हम लोगों ने पढ़ रखा है। अगर हम मान लेंगे, जैसे कि आगे बढ़ते हैं इधर, अगर हम मान लिए, आपको पूरा दिखना चाहिए, सॉरी उसके लिए मुझे खेद है, ठीक है, दिख रहा है ना, इधर हम बढ़ते हैं। अगर हम L square plus x square को अगर हम पी स्क्वायर मान लेंगे और इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे डी बाई डी एक्स से, तो ये तो जीरो हो जाएगा, ये टू एक्स डी एक्स होगा, ये टू पी डी पी हो जाएगा, टू टू कट गया, x d x is equal to P d P हो जाएगा। अगर और L square plus x square को अगर पी मान लिए हैं तो पी स्क्वायर मान लिए हैं तो पी इज इक्वल टू क्या होगा, under root L square plus x square हो जाएगा, ठीक है। ये वैल्यू और ये वैल्यू नेसेसरी है, हम लोग को रिक्वायर्ड है। देखो ये एक्स डी एक्स के जगह पे ये रखेंगे, ये रखेंगे और इसकी जगह पे ये रखेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, ये flux is equal to two sorry Q L upon two epsilon naught into x d x की जगह पे P d P upon L square plus x square की जगह पे P square three by two, ये ये कट गया, पी क्यूब आ गया, ठीक है। P d P upon P cube आ गया, Q L by two epsilon naught, ये हो गया फ्लक्स निकालने के लिए ना। तो अगर पी से पी क्यूब कट के स्क्वायर बन जाएगा। अब इतना ही हम जानते हैं कि Q L upon two epsilon naught into D P by P square. हम लोगों ने डिफ्रेंसिएशन का एक फार्मूला पढ़ रखा है कि अगर d x by x square है तो under one minus one by x minus one by x होता है, ठीक है। इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, लिमिट लगा देंगे कुछ भी, ठीक है। तो इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस वन बाई पी हो जाएगा, ठीक है। Q L upon two epsilon naught, ये हो गया फ्लक्स का फार्मूला, ठीक है। अब इसको हमें इंटीग्रेट करना था, ये हम ये जो स्ट्रिप काटे थे एक्स डिस्टेंस पे, इसे जीरो से आर डिस्टेंस तक ले जाना था, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट करेंगे जीरो से आर तक वन बाई पी को। पी की वैल्यू क्या है, पी की value under root L square plus x square. तो हम आगे बढ़ते हैं, पी की वैल्यू पहले लिख लेते हैं आप लोगों के लिए, P is equal to under root L square plus x square, और क्या नाम से फ्लक्स का फार्मूला क्या था, Q L upon two epsilon naught इंटीग्रेट करेंगे, ये टोटल फ्लक्स हो जाएगा, ठीक है। टोटल फ्लक्स का साइन ये है क्योंकि इसे भी इंटीग्रेट करना है ना, तो ये जीरो फ्लक्स से फाइनल फ्लक्स क्या होगा, टोटल फ्लक्स क्या होगा, ठीक है। और इसको इंटीग्रेट करेंगे तो माइनस वन बाई पी क्या था, root L square plus X square था, इसको इंटीग्रेट करेंगे जीरो से आर तक, ठीक है। अब एक्स की जगह पे हम आर रखेंगे, Q L upon two epsilon naught into minus है, निगेटिव है, निगेटिव को हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, अपर लिमिट को लोअर लिमिट में शिफ्ट करना पड़ेगा, लोअर लिमिट को अपर लिमिट में, अपर लिमिट में one upon root L square plus X square minus हट जाएगा, ये हो गया आर, ये हो गया जीरो, ठीक है। अब डिफरेंस ये, अब इसको हम वैल्यू रखते हैं Q L upon two epsilon naught into zero को एक्स की जगह पर रखेंगे तो क्या हो जाएगा, one by L minus one upon under root L square plus R square, ठीक है। ये हो गया, ये वैल्यू रख दिए हम। अब एल को अंदर अंदर गुणा करेंगे, एल का अंदर गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, Q by two epsilon naught one minus L by L square plus R square, ठीक है। यही वैल्यू आएगी। ये टोटल फ्लक्स है एक सर्कुलर डिस्क पे एक point charge से कि कितना इलेक्ट्रिक फील्ड उस point charge से जनरेट हुआ जो कि उस सर्कुलर डिस्क से जाके वो फ्लक्स में कन्वर्ट हुआ, ठीक है दोस्तों। तो यही है।